कैसा फील होगा अगर आपके आपके फैमिली मेंबर की बैंक अकाउंट में पड़ी मेहनत की ज़िंदगी भर की कमाई को कोई कुछ पलों में खाली कर दे? मैंने और मेरी वाइफ गुंजन ने अभी थोड़ी देर पहले कुछ ऐसा एक्सपीरियंस किया जो मेरा मन किया कि मैं आप सबके साथ ज़रूर शेयर करूँ। दो चीज़ें आपको ज़रूर बतानी चाहता हूँ सो that आप खुद को और अपनी फैमिली को सेव कर पाओ, सिक्योर कर पाओ। तो मैं और गुंजन एक होटल में थे। गुंजन के ना कार्ड्स में कुछ टाइम से प्रॉब्लम चल रही थी, तो गुंजन को लगा एक दिन बैंक में कॉल करके मैं इसको ठीक करवाती हूँ। तो गुंजन ने गूगल से आईसीआईसीआई बैंक कस्टमर केयर का नंबर निकाला और कॉल कर दिया। रिंग हुई, रिंग हुई और उसके बाद सामने से किसी ने फोन उठा लिया। तो उसने कहा हेलो मैम, मैं आईसीआईसीआई बैंक से बोल रहा हूँ, आपकी कैसे हेल्प कर सकता हूँ? गुंजन ने कहा कि मेरे कार्ड्स में कुछ इशू आ रहा है, कार्ड्स ब्लॉक्ड हैं, मुझे उनके बारे में बात करनी है। बट साथ ही गुंजन को डाउट हुआ कि यार कोई वो वाली ट्यून नहीं बजी कि इस चीज के लिए एक दबाओ, इस चीज के लिए दो दबाओ, सीधा बंदे ने कॉल उठा लिया। और उसने कहा कि ठीक है मैम, ये रिजॉल्व हो जाएगा, मैं आपको कॉल बैक करता हूँ। उसने फोन रख दिया और गुंजन को वापस कॉल आती है। जैसे गुंजन ने कॉल उठाया तो उसने कहा कि मैम आप बता रहे थे कि आपके कार्ड में कुछ प्रॉब्लम आ रही है, मैं आईसीआईसीआई बैंक से बोल रहा हूँ, आपको मैं रिजॉल्व करवा दूँगा, आपका कार्ड वापस ठीक हो जाएगा, ऑन the phone ही सारा कुछ हो जाएगा। अब गुंजन को थोड़ी केयरफुल भी थी क्योंकि थोड़ा शक हो रहा था कि सीधा कैसे किसी ने उठा लिया। उसने पूछा कि सीधा कैसे कॉल मिल गई मेरी आपके साथ। उसने कहा मैम ये पर्सनलाइज्ड बैंकिंग है जहां पे हम क्विक रेजोल्यूशन देते हैं, जहां पे आपको लॉन्ग प्रोसेस में नहीं जाना पड़ता। अब गुंजन को थोड़ा थोड़ा डाउट हो रहा था, गुंजन थोड़ी केयरफुल थी। तो गुंजन ने कहा ठीक है, आप बताइए मुझे क्या करना होगा, सोल्यूशन कैसे मिलेगा। तो उसने कहा कि मैम आपको ना एक ऐप डाउनलोड करनी होगी, मैं फोन पे साथ में रहूंगा और उससे हम इस चीज को रिजॉल्व कर पाएंगे, आपके कार्ड्स को अनब्लॉक कर पाएंगे। अब गुंजन के माइंड में चीजें क्लियर हो रही थी, तो गुंजन ने सोचा कि इसको प्रॉपर अंडरस्टैंड करते हैं, इसको रिकॉर्ड करते हैं। तो गुंजन ने कहा कि हाँ मैं ऐप डाउनलोड करने की कोशिश कर रही हूँ बट हो नहीं रहा, तो क्या आप मुझे, मैं एक बार वाईफाई जोन में चले जाती हूँ, अभी नेटवर्क नहीं है, मैं बाहर हूँ, मैं दस मिनट में घर पहुंच जाऊंगी और फिर आप मुझे कॉल कर लेना। उसने कहा ठीक है मैम, मैं टेन मिनट्स में कॉल करता हूँ, आप नेटवर्क के अंदर आ जाइए। वो भी थोड़ा कॉन्फिडेंस में आ गया कि आज तो कोई मिल गया जो जो नेटवर्क में जाके ऐप डाउनलोड करेगा। ये ध्यान से सुनना कौन सी ऐप है, कैसे कर रहे हैं, सो that हम सबको अवेयर कर पाए। अब गुंजन ने दस मिनट इसलिए मांगे क्योंकि उसको डाउट हो रहा था, वो मेरे साथ शेयर कर पाए, और सेकेंडली हम इस चीज को अंडरस्टैंड कर पाए, रिकॉर्ड कर पाए, सो that हमें पता लगे कि एग्जैक्टली क्या सीन है और हम दूसरों को बता पाए। तो उस चीज को समझने के लिए हमने तैयारी करी, हमने अपना फोन कैमरा सब रेडी करा कि जैसे उसकी कॉल आएगी हम अच्छे से उससे बात करेंगे, क्वेश्चंस पूछेंगे, समझेंगे कि उनकी क्या स्ट्रेटजी और दूसरों को अवेयर कर पाए। सो we were ready. उसकी कॉल आई दस मिनट, एग्जैक्ट टेन मिनट्स बाद उसकी कॉल आई। गुंजन ने कहा हाँ जी अब मैं नेटवर्क में हूँ, बताइए। उसने कहा मैम ठीक है, मैं पूरा अच्छे से कॉन्फिडेंस गेन किया, बहुत ही अच्छी कस्टमर सर्विस दी। और उसने कहा मैम ठीक है, अब आप ऐप डाउनलोड कर लीजिए। तो गुंजन ने कहा ठीक है ऐप बताइए। उसने कहा ऐप स्टोर में जाइए और टाइप कीजिए ए N Y.
जी madam A N Y.
A N Y हाँ ये लिस्ट आया इसमें से कौन से वाला?
सबसे ऊपर वाला मैडम देखो लिखा होगा एनीडेस्क रिमोट डेस्कटॉप सॉफ्टवेयर लिखा होगा उसे ओपन कर लो मैडम।
अच्छा ये क्या ये आईसीआईसीआई का ही है ऐप?
हाँ जी मैडम सपोर्टिंग ऐप है उसको ओपन कर लीजिए।
गुंजन क्योंकि खुद आईटी इंडस्ट्री से है तो उसको आइडिया है। Of course any desk software का बहुत लोगों को आइडिया होता है, आप आईटी से नहीं भी हो तब भी आपको आइडिया होगा। सो, गुंजन को क्लियर हो गया ये एनी डेस्क ऐप डाउनलोड करवाता है। और गुंजन ने कहा हाँ जी मैंने ऐप डाउनलोड हो रही है। अच्छा आप बताइए आप कहाँ से बोल रहे हैं? साथ साथ क्वेश्चंस पूछती है कि उसने कहा मैम मैं आईसीआईसीआई बैंक के हेड ऑफिस से बोल रहा हूँ। अच्छा अपना एम्प्लॉय आईडी बताइए। उसने एक एम्प्लॉय आईडी भी बता दी, अपना नाम बताइए, नाम भी बता दिया। और गुंजन ने कहा देखो मुझे थोड़ा डाउट हो रहा है क्योंकि मेरी ना ट्रांजैक्शन थोड़ी बड़ी है, तो इसलिए मैं अच्छे से आपसे पूछ रही हूँ, कोई आप माइंड मत करना। वो भी और क्लियर कि आज तो कोई बड़ा बकरा मिला है, कोई बड़ी ट्रांजैक्शन करने की कोशिश कर रहे हो। कह रहे मैम बैंक में बैलेंस काफी है क्या? गुंजन ने कहा हाँ बैलेंस तो ज्यादा है, इसीलिए मैं थोड़ी केयरफुल हूँ, मैं ट्रस्ट कर सकती हूँ ना आप पे। तो हम भी यहाँ से एक्टिंग कर रहे थे। और उसने कहा मैम एनी डेस्क डाउनलोड हो गई? गुंजन ने कहा हो गई, हुई नहीं थी बट बोल दिया। उसने कहा मैम ऊपर स्क्रीन पे एक नंबर आएगा, वो आप मेरे साथ शेयर करो। गुंजन ने कहा कि मैंने ऐप डाउनलोड तो कर लिया लेकिन ये ओपन नहीं हो रही। वो भी पूरा नेवर गिव अप एटीट्यूड में था, क्या मतलब जीतेंगे जीतेंगे। कह रहे मैम आईफोन है आपका? गुंजन कह रही हाँ। कह रहे मैम आईफोन में कई बार स्टोरेज इशू होता है, तो आप कुछ ऐप्स डिलीट करो जो आपको नहीं चाहिए, तब आपकी ऐप ओपन हो जाएगी। गुंजन कहा ठीक है मैं ट्राई कर रही हूँ, लेकिन ट्रांजैक्शन थोड़ी बड़ी है, मेरे हस्बैंड के भी ना पैसे मेरे अकाउंट में पड़े होते हैं, तो मैं थोड़ा सा डाउट में हूँ, तो क्या मैं आपको वीडियो कॉल कर सकती हूँ? कह रहे मैम काफी बड़ी अमाउंट है, क्या हस्बैंड के कितने पैसे आपके पास
ठीक है मैं आपको वीडियो कॉल करती हूँ।
वीडियो कॉल करते हैं मैडम।
हाँ थोड़ा भरोसा हो जाएगा ना देखो पैसे का मामला है।
मैडम पैसे का मामला है कितना का मामला है मैडम?
है? गुंजन का मैं एक बार वीडियो कॉल में आके बता दूं आपको, एक बार आपको देख लूं, आपका ऑफिस मुझे नजर आ जाए कि ऑफिस से बोल रहे हो, फिर मैं पक्का ट्रांजैक्शन कर लूंगी। तो वो कुछ पल के लिए साइलेंट हुआ। मैम जरूरी है वीडियो कॉल? कह रही, गुंजन कहती है अमाउंट तो बड़ी है ना, फिर ऐसे आप समझो। तो कुछ पल उसने सोचा बट then he disconnected. अब ये हर किसी के लिए जानना बहुत जरूरी है कि ये स्कैम कैसे वर्क करता है। पहली चीज कि हम बहुत हमारी कॉमन आदत होती है कि अगर हमें बैंक में कॉल करना है या किसी भी तरह की कस्टमर सपोर्ट पे कॉल करना है, हम गूगल पे लिखते हैं और वहां जो नंबर आता है हम उस पर कॉल करते हैं। What they have done is, in scamsters ने क्या किया है, गूगल एड चलाया हुआ है, राइट। आप बैंक को रिफ्लेक्ट कर रहे हो, बैंक के नाम से वहां पे एक एड चला रहे हो, आप लिखते हो आईसीआईसीआई बैंक नंबर, ऊपर सबसे जो नंबर आ जाता है आप उस पर कॉल कर लेते हो, बट टेक्निकली वो एड रन कर रहे हैं। उसने एक नंबर को वहां पे एज ए एड रन कर दिया जिसपे रोज लोग कॉल कर रहे हैं ये सोच के कि ये बैंक का नंबर है। जब उनको कोई कॉल करता है वो ऐप डाउनलोड करवाते हैं एनी डेस्क। एनी डेस्क से क्या होता है कि रिमोट एक्सेस वो आपके फोन का ले लेते हैं। एनी डेस्क से अगर आप उनको वो नंबर शेयर कर देते हो, कोड शेयर कर देते हो तो जो ऐप के ऊपर आता है, तो पूरा कंट्रोल आपके फोन का उनके पास चले जाता है। आप खुद दे रहे हो उनको कंट्रोल। उसके बाद वो आपके बैंक से ट्रांजैक्शंस करते हैं ओटीपी आप ही उन्हीं के पास आ रहा है क्योंकि उनके पास आपके बैंक का एक्सेस है। और जब तक आप अपना कार्ड ब्लॉक करवाने की कोशिश करते हो, जब तक आपको रियलाइज होता है कि इतने मैसेजेस आए हैं, इतना पैसा जा रहा है, तब तक वो काफी बैंक खाली कर चुके होते हैं। आप जाके गूगल पे अगर सर्च करोगे आपको नजर आएगा लोगों का कितना पैसा इस तरीके से गया, किसी का ढाई लाख गया, किसी का तीन लाख गया है। मेरे एक टीम मेंबर के पच्चीस हजार रुपए इस तरह से गए हैं। किसी ने दो साल से पैसे जोड़े होंगे, किसी ने पांच साल से पैसे जोड़े होंगे, किसी ने अपने बच्चों की फीस के लिए जोड़े होंगे, किसी ने इमरजेंसी के लिए, किसी का कोई सपना होगा यार घर लेना है, फाइनली मुझे शादी करनी है, सेटल होना है। ऐसे कई सपने एक पल में टूट जाते होंगे जब ये लोग लूटते हैं। मैंने नेट पे पढ़ा क्या क्या हुआ है लोगों के साथ जब किसी ने उनका रिमोट एक्सेस लिया। कोई पांच साल पीछे चला गया अपनी जिंदगी में जस्ट बिकॉज कोई बैठ के स्कैम कर रहा है। कितने लोगों का नुकसान रेगुलरली होता होगा जो स्कैम कर रहे हैं, इनको लोग आराम से मिल जाते होंगे, क्योंकि बहुत लोग हैं जिन्होंने नई नई इंटरनेट बैंकिंग शुरू करी है, उनको आइडिया नहीं है। बहुत लोग हैं जो टेक्नोलॉजिकली उतना अवेयर नहीं है कि एनी डेस्क क्या होता है, ये सारी चीजें नहीं। आ, हमारे पेरेंट्स की एज के लोग हो सकते हैं, ओल्ड एज के लोग हो सकते हैं जो आराम से एक्सेस दे देते होंगे। तो मेरी इस वीडियो का यही पर्पस है कि आप खुद को, और अगर आपको पता भी है तो अपने फैमिली मेंबर्स, अपने रिलेटिव्स, सबको इस चीज के बारे में अवेयर करो। ऐसी एक कॉल पास्ट की पूरी मेहनत जीरो कर देती है और फ्यूचर के सारे सपने जीरो कर देती है। एक इंसान एक पल में आपके पास्ट की मेहनत को और आपके फ्यूचर के सपनों को जीरो कर देता है। तो मेरी ये वीडियो का पर्पस यही था कि अगर हमने कुछ एक्सपीरियंस किया, हम बच गए और हम सबको बचा पाए। सो इसी पर्पस से मैं ये वीडियो बना रहा हूं कि बी वेरी केयरफुल। आज गूगल एड यूज किया है, एनी डेस्क यूज किया है, कल को कोई और ऐप हो सकती है, कोई और तरीका हो सकता है। बी वेरी केयरफुल। पैसा कमाने में बहुत मेहनत लगती है और पैसे के साथ बहुत सपने जुड़े होते हैं। पैसे की वैल्यू मैं भी समझता हूं और आप भी समझते हो, इसलिए प्लीज मेक श्योर कि आप और आपके आसपास जितने लोग हैं व्हाट्सएप ग्रुप्स में इस वीडियो को शेयर कर सकते हो, अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हो, उनको इस एक्सपीरियंस के बारे में बता सकते हो सो that वो इस चीज में बहुत केयरफुल रहे। टेक केयर एवरीवन, खुश रहिए, खुशियां बांटते रहिए। I love you all.